मारुति ने recently new generation Celerio launch कर दी है, जिसके टॉप मॉडल की price six point four four lakh रखी गई है। बट सिमिलर प्राइस में आपको टाटा पंच का adventure variant with rhythm pack भी मिल जाता है। तो क्या आपको टाटा पंच का एडवेंचर वेरिएंट लेना चाहिए या फिर सेलेरियो का जेड एक्स आई प्लस? चलिए कंपेयर करके देखते हैं। पहले बात करते हैं डायमेंशंस की। न्यू सेलेरियो की लेंथ thirty six hundred ninety five millimetre है, जबकि टाटा पंच की length thirty eight hundred twenty seven millimetre है। सेलेरियो की विड्थ sixteen hundred fifty five millimetre है, जबकि टाटा पंच की विड्थ seventeen hundred forty two millimetre है। सेलेरियो की हाइट भी only fifteen hundred fifty five millimetre है, जबकि टाटा पंच की हाइट sixteen hundred fifteen millimetre है। सेलेरियो का ग्राउंड क्लियरेंस भी वन सेवेंटी मिलीमीटर है, जबकि टाटा पंच का ग्राउंड क्लियरेंस one eighty seven millimetre है। सेलेरियो में बूट स्पेस three hundred thirteen litres का है, जबकि टाटा पंच का boot space three hundred sixty six litres का है। मतलब कि सब डायमेंशंस में टाटा पंच मारुति सेलेरियो से बड़ी कार है, जिसकी वजह से पंच में आपको ज्यादा स्पेस मिलेगा पैसेंजर्स के लिए। अब बात करते हैं इंजन की। मारुति सेलेरियो में आपको वन लीटर का थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि sixty five B H P का पावर एंड eighty nine N M का टॉर्क प्रोड्यूस करता है, जबकि टाटा पंच में आपको वन पॉइंट टू लीटर का थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन मिलता है, जो eighty four B H P का power and one hundred thirteen N M का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। मतलब कि टाटा पंच पावर वाइज भी सेलेरियो से बेटर है। बट हाँ, एन वी एच लेवल यानी कि केबिन नॉइस में मारुति सेलेरियो में थोड़ा नॉइस कम होगा, बट ये उतना भी मेजर डिफरेंस नहीं है because दोनों थ्री सिलेंडर इंजन ही हैं। अब बात करते हैं एक्सटीरियर की। पहले बात करते हैं ऐसे फीचर्स जो दोनों में कॉमन है एक्सटीरियर में। दोनों में आपको electrically adjustable O R V M with turn indicator, halogen headlights, parking sensors and keyless entry जैसे फीचर्स कॉमन मिल जाते हैं। बट सेलेरियो में आपको fog lamps, rear wiper, rear defogger and alloy wheel जैसे फीचर्स एक्स्ट्रा मिलते हैं, जो आपको टाटा पंच के एडवेंचर वेरिएंट में नहीं मिलते हैं। टाटा पंच के एडवेंचर वेरिएंट में भी आपको rear spoiler and ninety degree opening door जैसे फीचर्स मिल जाते हैं, जो आपको सेलेरियो में नहीं मिलते। अब बात करते हैं इंटीरियर की। पहले बात करते हैं ऐसे फीचर्स की जो दोनों के इंटीरियर में कॉमन है। दोनों में आपको fabric seats, steering mounted control, U S B charger, day night I R V M, seven inch touch screen infotainment and manual A C जैसे फीचर्स कॉमन मिल जाते हैं। बट टाटा पंच के adventure variant with rhythm pack में आपको rear parking camera, drive modes etcetera जैसे फीचर्स मिलते हैं, जो आपको सेलेरियो के Z X I plus variant में नहीं मिलते। अब बात करते हैं सेफ्टी की। टाटा पंच इंडिया की सेफेस्ट कार है, जिसने global N C A P crash test में five out of five stars achieve किए थे विद हाईएस्ट स्कोर, जबकि मारुति सेलेरियो का अब तक क्रैश टेस्ट नहीं हुआ। बट न्यू सेलेरियो मारुति के हार्ट टेक प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है, जिसमें ऑलरेडी बलेनो एंड स्विफ्ट जैसी अनसेफ कार बेस्ड है। सो सेफ्टी वाइज अगर हम एज्यूम करें तो सेलेरियो मैक्सिमम वन स्टार या टू स्टार ही ला सकती है। So safety wise Tata Punch Maruti Celerio से कई गुना बेटर है। अब आते हैं कंक्लूजन पे, आपको दोनों में से कौन सी कार लेनी चाहिए। इस पर आर ओपिनियन दोनों में से टाटा पंच ज्यादा बेटर कार है, because Tata पंच के एडवेंचर वेरिएंट में कुछ एक दो ही ऐसे फीचर्स मिसिंग हैं जो सेलेरियो में है, बट वो इजीली आप फ्यूचर में आफ्टर मार्केट फिट करवा सकते हो। बट ऑलमोस्ट सेम प्राइस में आपको बड़ी spacious, practical and safe car मिलती है। सो हमारा रिकमेंडेशन टाटा पंच रहेगा। बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और जाने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उस बेल आइकन बटन को दबा दीजिएगा। Thank you.